ही गाईज देखो यहाँ पर आइनोक शेर में लास्ट वर्किंग डे में 6-7 परसंट का जम्प देखिने को मिला था इसके पीछे एक बहुत अच्छी खबर है जिसके कारण यह स्टॉक भाग रहा है अच्छी खबर क्या है पहले देख लो पिछले एक साल से यह स्टॉक ने 62 परसंट का रिटन दिया है जो के बहुत ही अच्छा रिटन होता है एक साल में बहुत अच्छी अच्छी स्टॉक गिरे हैं लेकिन यह अपने 52 विक हाई पर पहुंच रहा है क्योंकि आज़ करें कि ड्रीट में अगर आपन देख रहे हैं बहूत सरी हैसे मूवी जो हिट कर रहे हैं मतलब एक गया है दूसरा गया तीसरा आ तो हमतल्ब बहुत सारी मोवीजime भी आरहे तो मतलब बहुत सारे अभी आ रहे हैं, इतना तो है, है की नहीं, अब यह देखो, दोनों भाई के, दो जो है, साउथ की आया है, जो Box Office पे काफी अच्छा, कमा रहे हैं, दोनों मतलब साउथ में, भाई नहीं हैं, लेकिन दोनों मिल के काम करे हैं, कौन समों भी आ रहे हैं, लगबग अब थेटरस काफी अच्छे पोजिशन पे आ रहे हैं, काफी बड़ा कमाई हो रहा, पिछले 5 साल में देखोगे, तो यहाँ पर ही एक प्राबलम वाली बात थी, जो के लगबग COVID के कारण यह स्टॉक गीरा था, उसके कारण अभी तक यह उठ नहीं पाया है, PVR, Inox, Announce, Merger, तो यह दोनों आपस में बात चित कर रहे हैं, मर्ज करने केलिए, यह दोनों क्या कर लएंगे हैं, आपस में जब मर्ज कर लेंगेँ हैं, यह बहुत सारा ऐसे screen है, जो लांच करेंगें, मतलब हर जगा जो है थेटर, यह क्या कर सकते हैं, ऑपिन कर सकते हैं तो इनसे क्या होगा कि इनका revenue बढ़ जागा इनकी एक ताकत बढ़ जागी और जो profit आएगा ये अपने ratio में भी divide कर सकते हैं अपने हिसाब से इनके जो executive director है वो भी इस चीजों को approve कर रहा है क्योंकि उनको भी यहाँ पर profit दिख रहा है इस वज़े से ये stocks में काफी बड़ी तेजी पहले भी आई है और अभी भी आ सकते हैं क्योंकि ये सारे खबर अगर आप देखोगे तो 18 hour, 5 hour और देखिए तो नीशे देखेगा 4 hour, 10 hour मतलब ये जो खबर है ना अभी ही आया है Saturday, Sunday को तो market बंद था तो अभी जो है इस working day में इसका impact आपको देखनी को मिल सकता है तो इसके साथ साथ आप आईनो उसके साथ साथ PVR पे भी ध्यान दे सकते हैं जहां तक कि PVR की बात करते हैं तो ये अपने हाई पर तो ज़्यादा नीशी आ चुका था लेकिन अभी अपने लेबल पर जा रहा है इसका देखो चार्ट भी अगर आप देखोगे तो उपर जाने की कुसिस कर रहा है अगर इस गिरावट को अगर आप हटा देते हो तो यहां से यहां से जब स्टॉक भागता था था ना तो सभी लोग इसको खरीदना चाहते थे सभी लोग इनके पास सोर्स अफ रेविन्यू और है इनका सोर्स अफ इंकम क्या है कि थेटर के अंदर जो लोग जाते ना उनको यह लोग फूड आइटम बेजते हैं कोल्डिंग्स वगर बेजते हैं वहां से भी लोग काफी अच्छा-का सकते हैं